हेलो फ्रेंड, अगर आपका कुछ चटपटा मन करे खाने का तो ये देख सकते हैं आप सूजी और हलवा का खूब बढ़िया स्नैक्स बना सकते हैं। इसको बनाना एकदम आसान है। तो आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है हमारा नाश्ता। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Sana vlog. Sana vlog में आपका स्वागत है। आज आपकी सना एक नई रेसिपी लाई है। वो रेसिपी कौन सी है चलिए आपको दिखाते हैं और उसको कैसे झटपट बनाते हैं ये भी चलिए बताते हैं आपको। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है। इसमें मैंने दो कटोरी पानी ऐड करना है। तो देख सकते हैं दो कटोरी पानी ऐड करने के बाद फ्रेंड इसमें हमको आधा चम्मच मैंने इसमें स्वाद अनुसार हल्का सा नमक डालना है, आधा चम्मच। इसके बाद आधा चम्मच तीखी हुई लाल मिर्च डालना है। इसको कम से कम फ्रेंड बॉयल आने तक इसको पकाना है। पानी जब तक बॉयल ना आ जाए, देख सकते हैं पानी में बॉयल आ गया है। अब हम इसमें एक कटोरी चम्मच सू-, सूजी लेंगे, एक कटोरी लेना है। तो आप देख सकते हैं तो हमको इसको डालते जाना है और इसको चलाते जाना है ताकि लम्स ना पड़े और हमारा अच्छे से मिक्स इसमें हो जाए। तो आप देख रहे हैं मैं इसमें धीरे धीरे इसको सारा डालना है और इसको अच्छे से चलाते जाना है। इसको कब तक पकाना है फ्रेंड, जब तक हमारी सूजी अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब ना कर ले। तो देख सकते हैं पानी, सूजी हमारा पानी को अच्छे से सोख ली है एकदम अच्छे से। तब तक इसको बनाना है एकदम अच्छे से सोखने के बाद। तो हमारी सूजी अब पक चुकी है। अब मैं इस पे इसको उसी पे छोड़ दूंगी गैस पे ही, ताकि अच्छे से ये ठंडा हो। तो हमारा ये बन के रेडी हो गया है सूजी का। अब मैं इसके लिए छः आलू ले ली हूँ, धो के उबला हुआ, इसको छील लिया है मैंने। एक बारीक प्याज मैंने काटा है, हरी मिर्च मैंने दो महीन बारीक काट के ले लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें आधा चम्मच हल्दी ऐड कर देना है, आधा चम्मच इसमें धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक लेना है, आधा चम्मच जीरा है, चाट मसाला आधा चम्मच है। अगर आपका ज़्यादा क्वांटिटी में हो तो आप बढ़ा भी सकते हैं। आखिरी में मुझे धनिया ऐड कर देना है, क्योंकि धनिया के बिना कोई भी फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है। तो फ्रेंड्स को अच्छे से इसको मैश करना है, आप देख सकते हैं, ताकि हम अच्छे से मैश कर देंगे तो हमारा सारा नीचे से ऊपर मसाला मिल जाएगा। तो देख सकते हैं हमने मिला दिया इसको अच्छे से फ्रेंड। मिलाने के बाद वो जो हमारा सूजी का बना था उसको हमको अच्छे से पानी हाथ में लगा के उसको आटे की तरह गूँथ लेना है, वरना हाथ में चिपकेगा अगर आप पानी नहीं लगाएंगे तो। तो हम देख सकते हैं मैं आटा से गूँथ की तरह अच्छे से अच्छे से गूँथ लिया है। गूँथने के बाद इसका लोई काटना है, जैसे रोटी का लोई लेते हैं फ्रेंड। हल्का हल्का तेल लगाना है, इसको बीच में एकदम अच्छे से गड्ढा कर लेना है, जैसे पूड़ी बनाते हैं भरने के लिए।
इसको बीच में जगह बना के फ्रेंड आलू का जो मसाला है उसको उसमें भर देना है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा आलू का मसाला था उसमें बीच में भर के उसको अच्छे से बंद कर देना है, जैसे हम पूड़ी बनाते हैं। इसको बनाना फ्रेंड एकदम आसान है और जल्दी भी बन जाता है और खाने में भी एकदम क्रिस्पी बनता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं ये देखिए बन के रेडी हो गया है एक लोई मेरा। ऐसे मैं आपको दूसरी भी लोई बना के दिखा दे रही हूँ। तुमको ऐसे करके उसको बीच में जगह देना है, जो मसाला हमारा आलू है उसमें ऐड कर देना है, क्योंकि आलू सूजी का फ्रेंड नाश्ता है तो थोड़ा आल मसाला हमको थोड़ा सा ज़्यादा रखना चाहिए, थोड़ा रहेगा तो नहीं अच्छा लगेगा, थोड़ा भर भर के ही लें ताकि दोनों का फ्लेवर बराबर आए। तो ऐसे करके हमको इसको भी अच्छे से बंद करके इसका अच्छे से बना लेना है लोई की तरह। तो आप देख सकते हैं अब हमारा बन के ये रेडी है। ये भी ऐसे करके मैं इसका सारा जितना है उसका सारा बैटर बना ले रही हूँ। तो देख सकते हैं मैं सारा लोई तैयार कर लिया है मैंने। अब चलते हैं हम इसको फ्राई करने की तरफ। तो मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है फ्रेंड, इसमें तेल ऐड करना है। आप चाहते हैं तो सरसों के तेल या रिफाइंड का ऑयल कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा इसमें सरसों का रिफाइंड का ऑयल बहुत अच्छा रहेगा इसका फ्लेवर। तो हाई फ्लेम पे तेल गरम करने के बाद इसको मीडियम कर देना है। एक एक करके मैं इसमें लोई सारा डाल दे रही हूँ फ्रेंड, देख सकते हैं आप। इसको हल्की आंच पे बनाना है ताकि ऊपर से फ्रेंड ये बन जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो मीडियम आंच पे इसको हर हल्का सा ब्राउन करना है धीरे धीरे इसको। इसको मैं पलट के भी बना देना है, देख सकते हैं। तो सारा फ्रेंड ये हमारा धीरे धीरे लाल हो रहा है, फ्राई हो रहा है। इसको बनने में कम से कम तीन से चार मिनट लगेगा फ्रेंड, ताकि अच्छे से हमारा पक जाएगा तो बढ़िया लगेगा, खाने में भी क्रिस्पी रहेगा। तो देख सकते हैं हमारा रेडी हो गया है बन के आलू और सूजी के स्नैक्स। इसको पकौड़ा बोलिए। तो इसको मैं करके एक एक करके निकाल दे रही हूँ। तो फ्रेंड आप देखते ही इसको आपका मन कर देगा बनाने का, इतनी अच्छी रेसिपी लगती है। तो मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। तो देख सकते हैं जो बचा हुआ था मैंने उसको भी बना लिया है। तो देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है। मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। देख सकते हैं कितना लाजवाब बन के रेडी हुआ है। इसको आप केचप से या चटनी से किसी भी चीज़ से सर्व कर सकते हैं। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, I hope अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।